नमस्कार, मैं हूं वरुण सिंह और आप देख रहे हैं Square Feat India. फ्लेक्सी या फ्लेक्सिबल Spaces Real Estate में क्या होते हैं? दरअसल आपको मैं बता दूं कि फ्लेक्सिबल Spaces यानी वो जगह जो आप किराए पर ले सकते हैं, चाहे वो आप अपना दफ्तर चलाना चाहते हो वहां से, या वेयर हाउस चलाना चाहते हो, या अन्य कोई काम करना चाहते हो। और कहा जा रहा है कि फ्लेक्सिबल Spaces के डिमांड बहुत बढ़ रहे हैं और इन डिमांड की अगर मैं नंबर्स में कुछ कहूं तो Colliers की एक रिपोर्ट आई है जो कहती है कि 2023 तक पूरे देश भर में 60 मिलियन यानी 6 करोड़ Square Feat, जी हाँ बहुत बड़ा नंबर है, पर इतना ज्यादा जगह 2023 तक फ्लेक्सिबल Spaces में लोग ले लेंगे। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ी बात है। 2023 तक कह रहे हैं कि इतनी बड़ी इलाके यानी फ्लेक्सिबल Spaces जो है, और सबसे अहम और महत्वपूर्ण चीज जो है ये केवल मेट्रो में नहीं बल्कि नॉन मेट्रो, यानी मेट्रो की जब हम बात करते हैं तो Mumbai, दिल्ली, बैंगलोर ऐसे बड़े-बड़े शहरों की बात करते हैं, पर नॉन मेट्रो यानी आपके कोयम्बटूर, कोची, अहमदाबाद, इंदौर और लखनऊ जैसे शहर में भी ये जगह बढ़ेंगे। आपको हम एक छोटी सी चीज बता दें कि जहां हम बात कर रहे हैं 60 मिलियन Square Feat की यानी 6 करोड़ Square Feat की, वहीं पर ये जो नॉन मेट्रोज हैं, छोटे जगह जो हैं, छोटे शहर जो हैं, वहां पर भी 2023 तक ये कम से कम 7 से 8 मिलियन Square Feat बढ़ जाएगा, यानी 70 से 80 lakh square feet area flexible spaces में होंगे। इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण यदि कहें तो दो तीन चीजें हैं। लोगों को अब दोबारा काम पर आना है और कई लोग वो जिस जगह पर रिवर्स माइग्रेशन जो हुआ था कोविड के वक्त, वहां पर अपने ही लोग, लोग छोटे-छोटे जगहों पर अपने-अपने शहरों में लौट गए थे और वहां पर भी इस कारण इन फ्लेक्सिबल Spaces की डिमांड हो रही है, क्योंकि लोग वहीं से उसी जगह से आज अगर आप, आप ध्यान दें तो लोकेशन इमटेरियल हो गया है जब हम बात करते हैं किसी भी चीज की। और जब लोकेशन इमटेरियल हो गया है, काम कहीं से भी करा जा सकता है, पर घर से ना करते हुए अगर किसी को ऑफिस सेटअप करना है, किसी को वेयर हाउस करना है, तो वो ये फ्लेक्सिबल Spaces का इस्तेमाल करता है। और फ्लेक्सिबल Spaces को किराए पर जितने दिन उनको चाहिए, जब तक के लिए उनको चाहिए, वो तब तक के लिए ले लेते हैं। और इस तरीके से फ्लेक्सिबल Spaces का एक तरीके से डिमांड बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अगर मैं आपको और दूसरी दो तीन चीजें बता दूं कि भले ये टर्म हमने बहुत नया नया सा लगे हमें, पर आज के दिन, आज के तारीख में Mumbai, महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, बैंगलोर और ऐसे जो देश के अन्य अहम जगह हैं, वहां पर 3410 से भी ज्यादा फ्लेक्सिबल सेंटर्स यानी ऑफिस Spaces या वेयर हाउसेज जो फ्लेक्सिबल Spaces में आते हैं Real estate के, उसमें हैं, चल रहे हैं। और इनका बढ़ना लाजमी है क्योंकि लोगों को ऑफिसेज में ऐसे जगह पर जो उनके कंफर्ट को सूट करे, जो उनके मुताबिक बने हों, उन ऑफिसेज में जाकर वो रह सके, काम कर सके। ये फ्लेक्सिबल Spaces क्या होता है, वो मेरे डिमांड को सूट करता है। मुझे जिस तरीके का ऑफिस चाहिए, मुझे जिस तरीके के लोग चाहिए, या कहे छोटा सा ऑफिस कितने दिन के लिए चाहिए, जैसे जिस तरीके से चाहिए, चाहे वेयर हाउस चाहिए, थोड़े दिन के लिए चाहिए, तो मैं इन्हें अपने फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से ले सकूं। तो ये है Flexi Spaces का जो Real estate का बड़ा मार्केट, और इसके अंदर इतना बड़ा ग्रोथ नजर आ रहा है। Square Feat India dot com ये एक Real estate न्यूज़ वेबसाइट है और ये Square Feat India का चैनल है। यदि आपको हमारा चैनल पसंद आए तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। हम हमारे चैनल और हमारे वेबसाइट के जरिए आप तक Real estate जगत से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे website square feet India dot com पर भी विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।